आपका अपना चनल इंडिया एवन न्यूस जो रखे आपको एवन साथियों आज का ये अवसर उत्सवता का ख्षन तो है लेकिन इसके साथ ही ये ख्षन भारतिय समाज की परिपक्वता के बोध का भी ख्षन है हमारे लिए ये अवसर सिर्फ विजय का नहीं बिनएका भी है दुनिया का इतिहास साक्षी है कि कई राष्ठ अपने ही इतिहास में उलज जाते हैं ऐसे देशों ने जब भी अपने इतिहास की उलजीवी गांटों को खोलने का प्रयास किया उन्हें सफलता पाने में बहुत कठिनाई आई बलकि कई बार तो पहले से जादा मुश्किल परिस्थित्या बन गई लेकिन हमारे देश ने इतिहास की इस गांट को जिस गंबीरता और भावगता के साथ खोला है वो यह बताती है कि हमारा भविश हमारे अतीच से बहुत सुन्दर होने जा रहा है वो भी एक समय था जब कुछ लोग कहते थे कि राम मंदिर बनागा तो आग लग जाएगी ऐसे लोग भारत के सामाजिक भाव की पवित्रता को नहीं जान पाएगे राम लला के इस बंदिर का निर्मां भारतिय समाज के शांती धैरिय आपसी सद्भाव और समन्वय का भी प्रतीक है हम देख रहे हैं कि निर्मां किसी आग को नहीं बलकि उर्जा को जन्म दे रहा है राम मंदीर समाज के हर वर्क को एक उजवल भविश के पत पर बढ़ने की प्रेणा लेकर आया है मैं आज उन लोगों से आहवान करूंगा आये आप मैसूस कीजिए अपनी सोच पर पुनर्विचार कीजिए राम आग नहीं है राम उर्जा है राम विबाद नहीं राम संगाधान है राम सिर्व हमारे नहीं है राम तो सब के हैं राम बरतमान नहीं सिर्व बरतमानी नहीं राम अनंत काल है झाल झाल झाल